So hello what is up guys, दोस्तों आज की वीडियो होने वाली है एसी के ऊपर। दोस्तों दोस्तों आज हम बात करने वाले सीधे हम मुद्दे पर आ जाते हैं। दोस्तों अगर आपकी कार का एसी ख़राब हो गया है, कई रीज़न हो सकते हैं इसके। आपने गैस भरवाई उसके बाद दोस्तों एसी वर्क नहीं कर रहा, या हो सकता है आपकी गैस ख़त्म हो गई हो आपको पता ही नहीं चल रहा हो, या हो सकता है आपके एसी में इस कंट्रोलर में ही आपके कोई प्रॉब्लम हो रही हो, यहाँ पर कोई आपने सेटिंग गलत कर रखी हो जिसकी वजह से आपका एसी परफेक्ट वर्क नहीं कर रहा हो। दोस्तों आपको क्या करना है अभी से मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा, इसमें क्या क्या कंडीशन हो सकती है जिसकी वजह से आपका कार का एसी कूल नहीं कर पा रहा है कार को। मेरे दोस्तों इसके ऊपर मैंने पहले भी कई वीडियोस बना चुका हूं, अगर आप देखना चाहते हो तो मेरे चैनल पे जाके विजिट कर सकते हो, आपको मिल जाएंगी मेरे दोस्तों वीडियोज़। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं, इसमें इसमें सारी जो सेटिंग आपको दिख रही होंगी यहाँ पे, ये सभी आपको सेम टू सेम कर लेनी है। अगर आपकी tata nano के अंदर ये सेटिंग ख़राब हो रखी है या आपकी कोई भी कार है ये सेटिंग इधर उधर हो रखी है, ये यहाँ से यानी फ़ैन तो आप कम ज़्यादा कर सकते हो, अगर यहाँ पे इस तरह हॉट पे हो रखी है या यहाँ पे इस तरह फुल हॉट पे हो रखी है, या ये दोस्तों या ऐसे हो रखा हो यहाँ पे बाहर की एयर ले रहा हो, या फिर दोस्तों यहाँ पे आपने कोई और सेटिंग कर रखी हो, तो आपको ये सीधे यहाँ पे ऐसे रख लेनी है। बहुत से लोगों दोस्तों ये लास्ट वाली सेटिंग करके रखते हैं, उनके ऊपर यानी उनके फेस पे हवा ही नहीं आती, जो कि ये वाली हवा यहाँ पे आती है जो दिख रही है आपको, ये वाली दोस्तों यहाँ से निकलती है, जो कि फॉग के लिए है। आपकी कार के अंदर धुंध वगैरह हो जाती है तो उसको ठीक करने के लिए दोस्तों उमस हो जाती है, तो आपको इसको यहाँ पे रखना है। दोस्तों अब मैं आपको सारी कंडीशन बता देता हूँ किन किन कंडीशन में दोस्तों आपकी कार का एसी परफेक्ट वर्क नहीं कर रहा होगा मेरे दोस्तों। अब मान लेते हैं दोस्तों आपकी कार के अंदर यानी सेटिंग तो आपने ठीक कर रखी है, मान लो आपकी कार में अभी आपने एसी की जो गैस है वो रिफ़िल करवाई है, वो गैस डलवाई है दोस्तों आपने कार में, और हो सकता है जो आपकी कार है वो फिर से कूल नहीं कर रही हो, कुछ टाइम के लिए कूल कर रही हो, जैसे आज भरवा के लिए आए, लेके आए हो, एक दो दिन तक वो कूल कर रही है, उसके बाद फिर से दोस्तों वही सेम दिक्कत आ रही है कार के अंदर, यानी कूल फिर से नहीं कर रही दोस्तों। और यहाँ पे एक सिचुएशन ये भी हो सकती है कि आपने गैस तो डलवाई थी, एक दो महीने हो चुके हैं, लेकिन अब फिर से गैस वही हो रही है, यानी फिर से दोस्तों जो कार का एसी है फिर से अच्छा वर्क नहीं कर रहा है, या हो सकता है कूलिंग कम कर रहा है लेकिन वो ठंडी बिल्कुल नहीं कर पा रहा है। अब पहली सिचुएशन की तरफ बात करते हैं कि आपने गैस डलवाई, मान लो एक दो दिन हो गए गैस डलवाए हुए, लेकिन अब फिर से दोस्तों आपकी कार के अंदर वैसी ही सिचुएशन है, यानी पहले जैसे ठंडा ही नहीं कर रहा। तो यहाँ पे सबसे दो मेन रीज़न ये है दोस्तों, हो सकता है कि जिसने गैस डाली हो आपकी कार के अंदर उसने गैस ही नहीं डाली, प्रॉपर तरीके से गैस ही नहीं डाली, या ये भी हो सकता है दोस्तों आपकी कार के अंदर जो गैस डली है वो लीकेज हो रही हो मेरे दोस्तों, यानी यानी कंडेंसर फैन जो है दोस्तों उसका वहाँ से आपकी गैस लीक हो रही हो दोस्तों। हो सकता है कोई बारीक सा छेद हो जहाँ से आपकी कार का जो भी लिक्विड है वो सब निकल गया हो, उसकी वजह से कार कूल नहीं कर पा रही हो दोस्तों, यानी लीक हो गई हो वहाँ से गैस। अब ये क्या सिचुएशन हो सकती है दोस्तों, जब आपने गैस डलवाई इसके अंदर, हो सकता है आपने पहले भी इससे डलवाई हो या पहले भी डलवाई हो आपने कभी, फिर भी सेम सिचुएशन हो, लेकिन आपने अपना पूरा चेक नहीं करवाया, यानी अपनी कंडेंसर फ़ैन वगैरह या उसकी जो कॉयल होती है वो आपने चेक नहीं करवाई कि ये कहीं से लीक वगैरह तो नहीं है। अगर ये सेम प्रॉब्लम आ रही है, आप अपने कंडेंसर को चेक करवाओ। दो इस जो इसकी दोस्तों कूलिंग वाली कॉयल है उसको चेक करवाओ एसी वाले मैकेनिक भैया से कि भैया मेरी एसी वर्क नहीं कर रही है, इसे पूरा चेक करके दिखाओ आप एक बार। या एक चीज़ ये भी हो सकती है दोस्तों, इसमें आपने एसी का फ़िल्टर है दोस्तों, वो फ़िल्टर अच्छे से क्लीन नहीं करा हो, यानी वो फंगल की तरह जम गया हो दोस्तों, उसके अंदर बहुत सारे जम्स इकट्ठे हो गए हो, उसका पूरा ही वो ब्लोअर जो ब्लॉक हो चुका हो दोस्तों। आप एक बार ये भी चेक करके देखो दोस्तों अपनी कार के अंदर, उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना रखी है, आप किस तरह से अपनी कार का फ़िल्टर क्लीन कर सकते हो एसी का दोस्तों। और यहाँ पे दूसरी सिचुएशन की तरफ बात करते हैं दोस्तों कि मान लो आपने गैस तो डलवा ली कार के अंदर, लेकिन एक दो महीने के बाद फिर से दोस्तों वही प्रॉब्लम आ गई कार के अंदर, तो इसके अंदर भी दोस्तों वही रीज़न हो सकता है कि आपकी कार के अंदर दोस्तों लीक कर रही हो, कहीं से लीकेज हो रही हो हल्की सी, जिसकी वजह से आपकी एसी की गैस सारी निकल गई हो। या सिचुएशन ये भी हो सकती है दोस्तों मेरे कि आपने मान लो कार जब आप लेके आए तो आपने गैस वगैरह ठीक थी, यानी एसी एकदम चिल्ड हो रहा था, बिल्कुल कूल कर रही थी कार, और फिर से दोस्तों आपने कुछ टाइम के लिए कार खड़ी कर दी, 15-20 दिन एक महीने के लिए खड़ी छोड़ दी कार, तो उस सिचुएशन में क्या होता है दोस्तों, जब धूप के अंदर कार खड़ी रहती है तो एसी की दोस्तों गैस जो लिक्विड में होती है, जो उसको कूल करती है, वो दोस्तों गैस लिक्विड वाली होती है, वो लिक्विड गैस से गैस के अंदर परिवर्तन हो जाती है दोस्तों। आप उसे खुद भी जाके चेक कर सकते हो, या आप मैकेनिक भैया से चेक करवाओ एसी के, क्योंकि उनसे चेक करना ज़्यादा बेटर रहेगा। आप टेंशनबाजी में नहीं रहो तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा दोस्तों। आप उनसे चेक करवाओ कि भैया इसके एसी से काम नहीं कर रहा है, तो वो अच्छे से प्रॉपर चेक करके बता देंगे दोस्तों आपकी कार को कि आपके अंदर भाई एसी के अंदर क्या प्रॉब्लम हो रही है मेरे दोस्तों। एक चीज़ यहाँ पे ये हो सकती है दोस्तों कि आपकी कार के जब भी आप एसी ऑन कर रहे हो तो एसी ऑन होने पे दोस्तों आपकी जहाँ पे कार खड़ी है, या हो सकता है कुछ ऐसी जगह हो दोस्तों जहाँ पे गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती हो दोस्तों, या हो सकता है आपका ब्लोवर उतना काम नहीं कर रहा हो ढंग से, ब्लोवर आ ही नहीं रही हो अंदर, जिसकी वजह से हो ये सकता है कि आपकी जो कार है दोस्तों, इसकी जो सेटिंग यहाँ पे दे रखी है, मैंने अभी बताई थी आपको, ये सेटिंग प्रॉपर ठीक नहीं हो, आपके दोस्तों कार का यहाँ पे फ़िल्टर वगैरह भी क्लीन नहीं हो दोस्तों। और कई सिचुएशन ये भी हो जाती है कि कार का जो कंडेंसर फ़ैन है दोस्तों, जो कंडेंसर कॉयल है पूरी, अगर वो ही ढंग से क्लीन नहीं होती तो उसके अंदर भी दोस्तों आपकी कूलिंग अच्छे से नहीं हो पाती। तो आप ये सुनिश्चित कर ले कि कंडेंसर फ़ैन कार का क्लीन है या नहीं है दोस्तों। उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बना रखी है, लिंक मिल जाएगी दोस्तों आई बटन पे, जाके विजिट कर सकते हो। उसमें ये बताया मैंने दोस्तों किस तरह से आप कंडेंसर फ़ैन को क्लीन कर सकते हो आसानी से घर पे दोस्तों। उसमें आपको चीज़ ये याद रखनी है, कभी भी हाथ वगैरह मत मार देना कंडेंसर कॉइल के ऊपर दोस्तों, वो हल्की हल्की पतली पतली तार जैसी होती है, वो दोस्तों मुड़ जाएंगी, फिर अच्छे से और वर्क नहीं कर पाएगा एसी। तो एक बार ये चीज़ का भी ध्यान रख लेना मेरे दोस्तों।
एक चीज़ दोस्तों यहाँ पे ये हो सकती है, अगर आपकी कार से दोस्तों हवा बाहर ही नहीं आ रही, यानी हो सकता है आपके दोस्तों इस ब्लोवर के अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम हो दोस्तों, यानी हवा अगर आपका एसी यहाँ से हवा ही नहीं आ रही, आपने ब्लोवर बेशक फुल भी कर रखा है तब भी दोस्तों यहाँ से हवा नहीं आ रही आपकी तरफ, तो ये हो सकता है कि आपके ब्लोवर का जो दोस्तों ब्लोवर है उसके अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम आ सकती है, या हो सकता है उसका फ़ैन वगैरह ख़राब हो गया या कुछ हो सकता है दोस्तों इसके अंदर। तो एक बार ये भी सुनिश्चित कर ले दोस्तों इसके अंदर ब्लोवर है या अच्छे से आ रहा है या नहीं आ रहा। एक बार दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैं अभी गैस भरवाने के लिए जब गया था, पिछली वीडियो में मैंने डाल थी एसी के ऊपर, तो उसके अंदर दोस्तों मेरे साथ ये हो गया था, मैंने जब गैस डलवाई दोस्तों तब तो cool कर रही थी, एकदम ढंग से cool कर रही थी, लेकिन मैं दोस्तों लेके निकला एक दो किलोमीटर ही गया दोस्तों, खड़ी जैसे मैंने करी एक जगह कार, फिर से दोस्तों वही उसका शुरू हो गया, यानी फिर से एसी की कूलिंग काम कर ही नहीं रही दोस्तों। तो जब मैं उसके पास गया दोस्तों, उसने वहाँ से जो गैस थी दोस्तों, जो गा-, जो गैस डाली थी दोस्तों nano के अंदर, तो वो थोड़ी सी उसने बाहर निकाली गैस, वो ये हो गया था दोस्तों कार के अंदर कि गैस जो थी वो मात्रा जितनी होती है दोस्तों उससे ज़्यादा चलेगी दोस्तों। यानी ये भी हो सकता है आपकी कार के अंदर कि आपने जब भी गैस डलवाई और फिर से दोस्तों आपकी कार के अंदर फिर से वही हो गया, तो एक बार चेक करवाओ कि आपकी जो कार है दोस्तों उसके अंदर एसी की गैस है वो थोड़ी एक्स्ट्रा तो नहीं चलेगी दोस्तों। एक्स्ट्रा जाने से क्या होता है, उसे सर्कुलेशन में चलने का मौका नहीं मिलता, वो पूरा ब्लॉक हो जाता है एरिया, यानी अगर आपको उसका थोड़ा सा चलने की जगह ही नहीं मिलेगी तो वो पूरा सर्कुलेट अच्छे से नहीं हो पाएगा। उसकी वजह से दोस्तों मेरी कार फिर से वैसी ही करने लगी थी, लेकिन उसने जब थोड़ी सी गैस बाहर निकाली दोस्तों फिर से कार cool करने लगी और अभी तक बहुत अच्छा कूलिंग करती है दोस्तों मेरी कार। आपको मैं बता दूं दोस्तों कितने रुपए लगे थे, उस वीडियो में मैंने सारी जानकारी दे रखी है, अगर आपको देखनी है दोस्तों तो आप देख सकते हो, लिंक दे दूंगा आई बटन के ऊपर जाके विजिट कर सकते हो। वीडियो को पॉज कर लो दोस्तों, ऊपर आई लिखा हुआ रहेगा, आई पे क्लिक करके आप वीडियो को भी देख सकते हो मेरे दोस्तों, क्योंकि अगर आप प्रॉपर तरीके से देख सकते हो तो आपको समझ में आ जाएगा कितना दोस्तों एसी की गैस डलती है एक nano के अंदर, और अदर कार्स का भी दोस्तों अलग-अलग हिसाब होता है, लेकिन nano के अंदर दोस्तों डेढ़ बोतल डलती है, जो कि एक बोतल थी 500 ग्राम की और दूसरी बोतल दोस्तों उससे आधी लगा लो मेरे दोस्तों। तो यही इस तरह से कुछ रीज़न हो सकते हैं दोस्तों जिसकी वजह से आपकी कार का एसी अच्छे से वर्क नहीं कर पा रहा हो दोस्तों। अगर कोई और कमेंट हो आपका इस वीडियो से रिलेटेड तो आप कमेंट में लिख देना दोस्तों, मैं रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करता हूँ। और साथ ही साथ मेरे दोस्तों आपको मैं बता दूं, अगर आप कोई और वीडियो से रिलेटेड कुछ पूछना चाहते हैं, कोई और कमेंट्स हो आपके, कोई और टॉपिक हो तो आप कमेंट में लिख सकते हो, मैं उसके रिलेटेड भी वीडियो लेके आ जाऊंगा मेरे दोस्तों। यही है दोस्तों कुछ वीडियो में। I hope मेरे दोस्तों दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन वाली लगी होगी, तो वीडियो को दोस्तों अभी से लाइक कर दो। साथ ही साथ दोस्तों आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि यहाँ पे इस तरह की वीडियोज़ आती रहती है मेरे दोस्तों। मिलेंगे हम इसी के साथ एक नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक पे दोस्तों, तब तक के लिए मेरे दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।
Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust no.